Hey guys, welcome back to Diksha classes. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज हम लोग अपने औसत Average चैप्टर के लेक्चर टू को कंटिन्यू करने वाले हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हमारे हर इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज हम सबसे पहले पार्ट वन को जल्दी से रिवाइज करेंगे, ठीक है जी। तो औसत का मैंने आपको मतलब समझाया था। औसत का मतलब होता है सबको बराबर समझना, ठीक है जी, और सभी में बराबर बराबर बांटना, ठीक है जी। ये मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाए थे। जैसे यहाँ पर छः बंदे के पास कुछ रुपए दिए गए, ठीक है, सभी सभी को अलग अलग रुपए दिए गए हैं। तो मैं अगर आपसे पूछता हूँ कि कुल रुपए कितने होंगे, तो आपका जवाब होगा जी तीन सौ, ठीक है जी, जैसा कि आप जोड़ के देख पा रहे होंगे। और बंदों की संख्याएं कितनी है, तो आपका जवाब होगा छः, ठीक है जी। अगर तीन सौ को हम छः बराबर भाग में बांटें तो आपका जो पचास रुपये आते हैं, ठीक है, इसी को हम औसत बोलते हैं। यानी अगर आप सारे राशि को, ठीक है, पचास पचास के भाग में बांट दो, ठीक है, छः बंदों को, तो जो छः बंदे हैं बराबर बराबर पैसे पाएंगे, ठीक है जी। तो यही औसत का मतलब बराबर बराबर बांटना होता है, ठीक है जी। अब मैंने आपको बताया था डेविएशन का कॉन्सेप्ट, ठीक है, ये आपके Average के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, तो आपको ये फिर से समझना है ध्यान से। आपने क्या करना है, बीस, तीस, चालीस, अस्सी, नब्बे और सौ, इसका Average निकालना, ठीक है जी। तो आपने क्या करना है, इसको एज्यूम कर लेना, एक नंबर अपने से खुद से, ठीक है, एज्यूम कर लेना, आपकी मर्जी, आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हो, ठीक है, लेकिन एज्यूम ऐसा करना है कि कैलकुलेशन आपकी आसान हो, ठीक है। तो मैंने अस्सी एज्यूम कर लिया। अब आपको डेविएशन देखना है, विचलन देखना है, ठीक है, कि जो Average वाली संख्याएं थी, ठीक है, जो आपने Average माना है उससे ज़्यादा है या कम है, ठीक है। ज़्यादा होगा तो प्लस देंगे और कम होगा तो माइनस का साइन देंगे, ठीक है जी। तो बीस को ध्यान से देखें, बीस अस्सी से कितना ज़्यादा या कम है, तो आपका जवाब होगा जी साठ, कम है, ठीक है, इसलिए मैंने नीचे में क्या लिखा है, माइनस साठ, यानी इसके साथ डेविएशन कितना आ गया, माइनस साठ, ठीक है। अब तीस के साथ डेविएशन देखते हैं, तीस अस्सी से कितना ज़्यादा या कम है, ठीक है जी, तो आपका जवाब होगा पचास कम है, तो माइनस का पचास, ठीक है। चालीस अस्सी से कितना ज़्यादा या कम होगा, तो आपका जवाब होगा जी माइनस चालीस, यानी चालीस कम है, ठीक है। अस्सी अस्सी से कितना ज़्यादा या कम है, तो आपका जवाब होगा जी जीरो डेविएशन। नब्बे अस्सी से कितना कम या ज़्यादा है, तो आपका जवाब होगा ज़्यादा है दस, ठीक है जी। आपको दी गई संख्याओं का Average के साथ कंपैरिजन करना, ठीक है जी। सौ अस्सी से कितना ज़्यादा या कम है, तो आपका जवाब होगा बीस ज़्यादा, इसीलिए प्लस, ठीक है। अब अस्सी प्लस सारे डेविएशन को जोड़ेंगे, ठीक है। अब मैं आपसे पूछूं कि ये जो डेविएशन आया है, जो विचलन आया है, कितनी संख्याओं की वजह से आया, कितनी संख्याओं के कारण से आया, ठीक है, तो आपका जवाब होगा सर जी ये छह संख्याओं की वजह से आया, ठीक है। तो आप तो जानते हैं Average का मतलब क्या होता है, सभी को बराबर बराबर बांटना, ठीक है। तो आप डेविएशन को भी बराबर बराबर बांटेंगे, तो सारे जो डेविएशन है बटे में छः लिखेंगे, ठीक है जी। तो अस्सी प्लस माइनस एक सौ बीस बटे छः, तो बीस का डेविएशन माइनस में आ गया, ठीक है। तो अस्सी माइनस बीस कितना हो गया, साठ, ठीक है। चलिए इसी को मैं एक तरीके से आपको और बत, बता कर दिखाता हूँ, ठीक है। माना संख्या कितना है, बीस तीस, ठीक है, संख्या बीस तीस चालीस अस्सी नब्बे सौ दे रखी है। आपने क्या करना है, इसमें Average मैंने मान लिया कि चालीस है, ठीक है। अब डेविएशन देखेंगे, बीस का डेविएशन तीस चालीस अस्सी नब्बे सौ, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे मैंने डेविएशन नीचे लिख दी है, ठीक है। तो क्या करना है, डेविएशन को जोड़ना है और कितनी संख्याओं में बांटना है, दो दो चार दो छः, ठीक है जी, छः संख्याओं में बांटना है। जितने भी प्लस या माइनस आएंगे तो आपको चालीस के साथ या तो जोड़ना या तो घटाना है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला कॉन्सेप्ट था समांतर श्रेणी का, ठीक है दोस्तों। अगला कॉन्सेप्ट था समांतर श्रेणी का। समांतर श्रेणी होता क्या है, अगर किसी श्रृंखला में सभी लगातार पदों का अंतर आपको समान दिखे, ठीक है, तो जो श्रृंखला होगा, जो सीरीज होगा, वो एपी में होता है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में होता है। जैसे मैंने एग्जांपल के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया है, दो चार छः आठ दस बारह चौदह, ठीक है। आपको दिख रहा हो कि ये संख्याएं कुछ, ठीक है, कुछ सीरीज को फॉलो कर रही है, कुछ लगातार टर्म आपको दिख रहे हैं, जैसे दो में दो जोड़ेंगे चार, ठीक है, चार में प्लस दो छः, छः प्लस दो आठ, आठ प्लस दो दस, ठीक है, यानी दो दो का डिफरेंस आपको सभी जगह दिख रहे होंगे, ठीक है। तो इसे ही हम क्या बोलते हैं, एप, यानी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में, ठीक है, यानी डिफरेंस हमेशा सेम होना चाहिए। वो डिफरेंस कुछ भी हो सकता है, चाहे माइनस का डिफरेंस हो चाहे प्लस का डिफरेंस हो, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि डिफरेंस हम, अ, हमेशा सेम होना चाहिए, ठीक है जी। समांतर श्रेणी का औसत हमेशा बीच वाली संख्या होती है, ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान में रखेंगे। समांतर श्रेणी का जो औसत होगा हमेशा बीच वाली संख्या होती है, ठीक है। अब बीच वाली संख्या कैसे आप निकालोगे, अगर कोई सीरीज आपको दे रखा है, ठीक है, तो आप पहले वाली संख्या पहले वाले पद को पकड़ोगे, ठीक है, और लास्ट वाले पद को पकड़ोगे, दोनों को जोड़ के और दो से डिवाइड करना है, ठीक है, तो आपको इसमें क्या हो जाएगी, बीच वाली संख्या पता हो जाएगी, ठीक है जी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस का औसत क्या होगा, तो आपका जवाब होगा, ठीक है जी, सबसे पहला कंडीशन कि ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है, समांतर श्रेणी में है, ठीक है, तो फर्स्ट टर्म पाँच लास्ट टर्म पच्चीस, ठीक है, तो पाँच प्लस पच्चीस बटे दो कितना आ गया, पंद्रह। और आपको ध्यान रखना है लगातार दो विषम संख्या रहे चाहे लगातार दो सम संख्या रहे, ठीक है, उनके बीच हमेशा अंतर कितना होता है, दो का होता है, ठीक है जी। अब क्वेश्चन एक देख लेते हैं, लगातार पांच सम संख्याओं का औसत बीस है, तो सबसे छोटी संख्या और सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें, ठीक है जी। आपको दे रखा है पांच लगातार सम संख्या, ठीक है, यानी एपी में होना चाहिए, समांतर श्रेणी में होना चाहिए। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पांच संख्याओं के लिए बॉक्स बना लेंगे, ठीक है, तो आपको नीचे दिख रहा होगा पांच बॉक्स, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। अब हम जानते हैं जैसा कि औसत क्या होती है, समांतर श्रेणी में बीच वाली संख्या होती है, ठीक है, तो बीस औसत दे रखा है तो बीच को, बीस को हम बीच में रखेंगे, ठीक है जी। तो दो संख्याएं दाईं ओर बच जाएगी, दो संख्या बाईं ओर बच जाएगी, ठीक है जी। और आप जानते हैं कि हर सम संख्या, लगातार सम संख्या के बीच में डिफरेंस कितने का होता है, दो। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि बीस के बाद अगली सम संख्या क्या आएगी, तो आपका जवाब होगा बाईस, बाईस के बाद अगली सम संख्या चौबीस एंड सो ऑन, ठीक है जी। फिर पूछूं बीस के पहले कौन सी सम संख्या आएगी, तो अट्ठारह, उससे पहले कौन सी सम संख्या आएगी, तो सोलह, ठीक है। आपको सब मालूम पड़ गया, सबसे छोटी संख्या भी, सबसे बड़ी संख्या भी। अगर पूछे छोटी के एक बाद वाली संख्या, वो भी आप बता सकते हो, ठीक है। सब, सबसे छोटी दूसरी संख्या भी आप बता सकते हो, ठीक है।
चलिए अगला कॉन्सेप्ट क्या कहता है, अगर पाँच संख्याओं का औसत दस हो, ठीक है जी, अगर पाँच संख्याओं का औसत दस हो, यदि सभी पाँच संख्याओं में दो जोड़ दिया जाए तो नया औसत क्या होगा, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, अगर आप किसी पाँच संख्या या दस संख्या का औसत निकाल रहे हो, ठीक है, लेट से आपने औसत पाया बीस, अब मैं आपसे कहूँ कि सारी संख्याओं जिसने, जिसका आपने औसत निकाला उसमें आप पाँच जोड़ दे रहे हो, ठीक है, तो औसत में भी पाँच का चेंजिंग आता है, ठीक है, यानी पाँच उसमें भी जुड़ जाएगा, ठीक है। फिर मैं एग्जांपल दूं कि आपने बीस संख्याओं का औसत निकाला और आपके पास औसत आया सौ, ठीक है, अगर हर संख्या में मैं आठ जोड़ दूं तो औसत भी आठ बढ़ जाएगा, ठीक है जी। हर संख्या में दस घटा दूं औसत भी दस घट जाएगा। हर संख्या में दो से गुना कर दूं औसत भी दो से गुना हो जाएगा। हर संख्या में दस से भाग कर दूं औसत भी दस से भाग हो जाएगा, सही है जी। चलिए ये सब मैंने समझा दिया था। अब कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, ठीक है जी, कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं जिसे आप ध्यान रखोगे, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं। पहला फॉर्मूला क्या है, प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का योग क्या होता है, ठीक है जी, यानी प्रथम एक से शुरू होना चाहिए प्राकृत संख्या और लगातार भी होना चाहिए, ठीक है। तो क्या होता है, n into n plus one by two, ठीक है जी। प्रथम एन पूर्ण संख्याओं का योग क्या होता है, ठीक है, n into n minus one by two. प्रथम एन सम संख्याओं का कुल योग क्या होता है, n into n plus one. प्रथम एन विषम संख्याओं का कुल योग कितना होता है, एन स्क्वायर। प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग कितना होता है, n into n plus one into two n plus one by six. प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के घनों का योग क्या होता है, तो आपका जवाब होगा जी n into n plus one by two का होल स्क्वायर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। प्रथम एन सम संख्याओं के वर्गों का योग two n into n plus one into two n plus one by three. लगातार प्रथम एन विषम संख्या के वर्गों का योग, तो आपका जवाब होगा n by three into four n square minus one. ये सारे हैं योग के फॉर्मूले, ठीक है जी, ये सारे हैं योग के फॉर्मूले। अगर मैं आपसे पूछूं कि औसत क्या होता है, तो आपका जवाब होगा सर योग बटे संख्या, ठीक है। तो ये सारे जो आपके पास योग दे रखे हैं, अगर मान लेते हैं हम हमें औसत का फॉर्मूला बनाना तो क्या करना होगा, योग बटे में संख्या, यानी जितने भी योग के फॉर्मूले हैं उसको एन से भाग देना पड़ेगा, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। चलिए इसी में औसत लिखा हुआ, औसत क्या होता है, संख्याओं के कुल योग बटा संख्याओं की कुल संख्या। नोट, औसत वाले सारे फॉर्मूले को ज्ञात करने के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आपके पास योग दे रखा है, ठीक है, अगर उसमें आप संख्याओं का भाग दे देते हैं तो आपके, आपको क्या मालूम हो जाएगा, औसत, ठीक है, किसी भी जो फॉर्मूले का औसत होगा वो आपको मालूम हो जाएगा, पता चल जाएगा। प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का औसत, ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं योग क्या होता है, n into n plus one by two. आपको निकालना है औसत तो एन से भाग देना पड़ेगा, ठीक है, तो क्या बचेगा, n plus one by two, ठीक है जी।
प्रथम एन पूर्ण संख्याओं का औसत, प्रथम एन पूर्ण संख्याओं का औसत क्या होगा, n into n minus one बटे टू इंटू एन। मतलब कि योग का फॉर्मूला आप जानते हो, n into n minus one बटे टू, ठीक है। और आपको औसत फाइंड करना है तो एन से आपको भाग देना पड़ेगा, ठीक है जी। प्रथम एन सम संख्याओं का औसत, ठीक है, सबसे पहले योग क्या होता है, n into n plus one, ठीक है जी। और आपको औसत निकालना है इसीलिए एन से भाग देना पड़ेगा, तो एन से एन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एन प्लस वन क्या आ गया, औसत, ठीक है जी। प्रथम एन विषम संख्याओं का औसत एन स्क्वायर होता है योग, ठीक है, उसे एन से भाग दे देंगे तो औसत प्राप्त हो जाएगा, इसीलिए एन आ गया, ठीक है जी। प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग, ठीक है जी, प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग क्या होता है, तो n into n plus one into two n plus one by six, और आपने कहा गया है कि औसत निकालने के लिए, ठीक है जी, तो आप एन से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, ठीक है। प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के घनों का औसत, ठीक है जी, प्रथम एन प्राकृत संख्याओं के घनों का औसत क्या होता है, सबसे पहले योग n into n plus one by two का होल स्क्वायर, ठीक है जी, आपने होल स्क्वायर खोलना है और बटे में एन करना है, ठीक है, तो फॉर्मूला आपको प्राप्त हो जाएगा। प्रथम एन सम संख्याओं के वर्गों का योग, ठीक है, योग क्या होता है, two, two n into n plus one into two n plus one by three, और आपने औसत निकालना है तो बटे में एन, एन से एन कैंसिल आउट हो जाएगा तो आपको ये प्राप्त हो जाएगा। प्रथम एन विषम संख्या के वर्गों का औसत क्या होता है, n by three into four n square minus one, ठीक है, पहले आपने योग का फॉर्मूला लिखना है, बटे में एन लिखना है, तो आपको हो जाएगा four n square minus one by three. चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब प्रश्नों को हल करते समय ध्यान क्या रखना है, औसत होता है संख्याओं का कुल योग बटे संख्याओं की कुल संख्या। अगर मैं आपसे पूछूँ कि संख्याओं की कुल संख्या क्या होगी, सॉरी संख्याओं का कुल योग क्या होगा, तो आपका जवाब होगा जी जितने भी संख्याएँ दी गई है अगर आप उसमें औसत का गुणा करते हो तो आपको मिल जाएगी संख्याओं के कुल योग, ठीक है जी, आपको ध्यान रखना है। औसत दिया रहे तो कुल योग निकाला निकालना है, ठीक है जी। अगर आपको औसत पता हो तो सबसे पहला काम है कि आपको योग निकालना है, ठीक है जी। और अगर योग पता हो तो औसत आराम से आप निकाल सकते हो। एपी में बीच वाली संख्या ही औसत होती है, जैसा कि मैंने आपको बताया है, और बीच वाली संख्या निकलती कैसी है, पहला पद प्लस अंतिम पद बटे दो। चलिए अब इतने तक पहले पार्ट में कर चुके थे, ठीक है दोस्तों, तो देख लेते हैं। प्रथम तीन संख्याओं का औसत चौथी संख्या का दुगना है, यदि उन सभी चार संख्या का औसत बारह है तो चौथी संख्या क्या होगी, ठीक है जी। तो मैंने तीन संख्या मान लिया है, एक दो तीन, ठीक है, और चौथी संख्या अलग माना है। तो बोला गया कि चौथा संख्या के पास जितना औसत है उसका डबल तीनों के पास है, ठीक है। तो चौथी संख्या को मैंने एक्स माना तो तीनों के पास कितना हो जाएगा, टू एक्स, ठीक है। तो आपने आ, मैंने बताया था आपको कि आपको जब भी औसत पता हो तो जल्दी से आप क्या निकालोगे, योग। तो योग क्या होता है, औसत गुणे संख्या। तो औसत तो टू एक्स है और संख्याएं कितनी है, तीन है, तो योग कितना आएगा, छः एक्स, ठीक है जी। और बोल रखा है कि चारों संख्याओं का औसत बारह है, तो चारों संख्या का योग कितना होगा, तो आपका जवाब होगा जी अड़तालीस, ठीक है। अब सभी को जोड़ते हैं, तो सभी का योग कितना आएगा, सिक्स एक्स प्लस एक्स, और क्वेश्चन में योग कितना दिया है, बारह चक अड़तालीस, ठीक है जी। तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, अड़तालीस बटे सात, ठीक है। अगला प्रश्न है, राम और उसके दो बच्चों की औसत आयु सत्रह वर्ष है, ठीक है जी। तो राम और उसका दो बच्चा ए और बी है, ठीक है, तो तीनों का औसत आयु सत्रह है। तो मैं अगर आपसे पूछूँ कि राम और दोनों बच्चे ए और बी, उनका योग कितना होगा, तो आपका जवाब होगा सत्रह गुने तीन, सत्रह तिया इक्यावन वर्ष, ठीक है। जबकि राम की पत्नी और दो बच्चे, तो राम की पत्नी और दो बच्चे तीन आदमी हो गए, ठीक है, और उनकी औसत आयु सोलह वर्ष दे रखी है, तो उनका योग कितना हो जाएगा, आपका जवाब होगा सोलह तिया अड़तालीस, और राम की आयु दे रखी है तैंतीस वर्ष, ठीक है जी। तो उसकी पत्नी की आयु क्या होगी, ठीक है, तो पत्नी निकालना आपको, तो क्या करना, दोनों इक्वेशन को घटाना है। तो जैसे ही घटाते हैं तो ए से ए कट जाएगा, बी से बी कट जाएगा, ठीक है। तो राम माइनस पत्नी, ठीक है, राम की उम्र माइनस पत्नी की उम्र कितनी आ जाएगी, तीन वर्ष, ठीक है। और राम की उम्र तैंतीस वर्ष दे रखी है, तो पत्नी की उम्र कितनी हो जाएगी, तीस वर्ष, ठीक है जी। चलिए अगला प्रश्न है, तीन संख्या इस प्रकार है कि दूसरी संख्या पहली संख्या से दुगनी और तीसरी संख्या से तिगुनी है, ठीक है जी। यदि तीनों संख्या का औसत चौवालीस हो तो बड़ी संख्या ज्ञात करें, ठीक है। तो बोला क्या गया कि पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी, यानी तीन संख्या, ठीक है, और दोनों के बीच में संबंध दिया गया, तीनों के बीच में संबंध दिया गया। तो मैंने लिख लिया पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या और दूसरी संख्या, जो जो उसमें दिए गए हैं संबंध उसको मैंने लिख लिया, ठीक है। तो पहली और दूसरी में क्या संबंध दिया है वो उसको पढ़ लेते हैं। दूसरी संख्या पहली संख्या से दुगनी है, यानी पहली संख्या अगर एक है तो दूसरी संख्या दो होनी चाहिए, क्योंकि दुगनी बोला है, ठीक है। और पहली संख्या अगर पहली संख्या अगर एक है तो तीसरी संख्या तीन गुनी होनी चाहिए, यानी तिगुनी हो जाएगी, ठीक है। तो देख लीजिए, तो तीसरी संख्या से दूसरी संख्या का अनुपात कितना होगा, एक अनुपात तीन। अब दोनों अनुपात को आपको मर्ज करना, ठीक है जी। तो एक दो तीन मैंने लिखा है, तो एक अनुपात दो कितना आएगा, तो सॉरी पहली संख्या अनुपात दूसरी संख्या कितना आएगा, एक अनुपात दो, और दूसरी संख्या से तीसरी संख्या का अनुपात कितना है, तीन अनुपात एक, ठीक है जी। आपको मर्ज करना है, ठीक है। तो मर्ज करने के लिए आपको दिख रहा होगा कि जो तीसरी संख्या पहले पार्ट में है वो खाली है, ठीक है, और नीचे पहली संख्या नीचे वाले पार्ट में खाली है। तो आपको रेशियो को मर्ज करने के लिए क्या करना है, बगल वाले जो भी खाली जगह है वो बगल वाले से भरे जाते हैं, ठीक है। तो आपको जो खाली जगह दिख रहा है उसके बगल वाले कौन, उसके पड़ोसी कौन दिख रहे हैं, तो आपका जवाब होगा जी दो पहले वाले पार्ट में, और दूसरे वाले पार्ट में आपको दिख रहे होंगे कितने दिख रहे हैं आपके तीन, ठीक है, खाली स्थान के बगल में कितने दिखे, तीन, सही है। तो एक गुना तीन तीन, दो गुना तीन छः और दो गुना एक दो, ठीक है जी। तो तीन रेशियो छः रेशियो दो, ये अनुपात आ गया। तो योग कितना होगा, तीन संख्याओं का योग, तो औसत गुने संख्या, तो औसत थे चौवालीस, ठीक है, और संख्याएँ कितनी थी, तीन, तो योग कितना हो जाएगा चौवालीस गुने तीन, और मेरे हिसाब से योग कितना आ रहा, छः तीन और दो, छः तीन नौ दो ग्यारह, तो ग्यारह यूनिट का वैल्यू सवाल में क्या दे रखा है, एक सौ बत्तीस, ठीक है जी।
तो एक यूनिट का वैल्यू कितना आएगा? बारह। आपसे पूछा गया है कि बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या आपको कौन सी दिख रही है? दूसरी छः यूनिट वाली। तो छः यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा? बारह गुना छः बहत्तर। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके पास अगला प्रश्न है, पहली तीन संख्याओं का औसत, पहली तीन संख्याओं का औसत चौथी संख्या का तिगुना है। ठीक है जी, यदि सभी चारों संख्याओं का औसत पाँच हो तो चौथी संख्या ज्ञात करें। सही है, तो आपको दे रखा है पहली तीन संख्याओं का औसत चौथी संख्या से तिगुना है, तो चौथी संख्या का औसत अगर x है तो इन तीन संख्याओं का औसत कितना होगा? थ्री एक्स, क्योंकि बोला तिगुना है। ठीक है जी, अगर मैं आपसे पूछूं योग कितना होगा तो आपका जवाब होगा औसत गुने संख्या, तो तीन एक्स गुना तीन कितना आ जाएगा? नौ एक्स। और सभी का योग कितना होगा? तो चार संख्या है, औसत पाँच है, तो योग कितना होगा? पाँच चक बीस। ठीक है जी, तो सबको जोड़ के कितना आना चाहिए? बीस। ठीक है जी, तो दस एक्स का वैल्यू आ गया बीस, तो एक्स का वैल्यू दो। और आपसे पूछा है फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर कितना एक्स है, एक्स का वैल्यू दो आ गया। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तीन संख्याओं का औसत सतहत्तर है, पहली संख्या दूसरी संख्या की दुगनी और दूसरी संख्या तीसरी संख्या की दुगनी है, तो पहली संख्या क्या होगी? ठीक है जी, तो आपको ध्यान देना, सबसे पहले तीन संख्याएँ दी गई है, एक, दो और तीन। तो आप जानते हैं, ठीक है जी, कि तीन संख्या का औसत सतहत्तर है तो योग कितना होगा? तीन गुना सतहत्तर। पहली संख्या दूसरी संख्या की दुगनी, ठीक है जी, तो पहली संख्या दूसरी संख्या की दुगनी और जो दूसरी संख्या है तीसरी संख्या की दुगनी है। ठीक है जी, तो मैंने किया क्या, पहले तीसरी संख्या को मैंने मान लिया एक, ठीक है जी, तो उससे डबल दूसरी संख्या होगी, तो दूसरी संख्या उससे डबल दो हो गई, और पहली जो संख्या थी दूसरी से डबल है, तो दूसरा अगर दो है तो पहला कितना हो जाएगा? चार। ठीक है, इस पर आपको प्रैक्टिस करनी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है जी, तो कुल योग कितना आ जाएगा? मेरे हिसाब से कुल योग है चार दो छः एक सात, सात यूनिट का वैल्यू सतहत्तर गुना तीन, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना आएगा? तैंतीस। तो आपसे पूछा गया कि पहली संख्या बताएँ, तो पहली संख्या आपको कितनी दिख पा रही होगी? चार यूनिट, तो चार यूनिट का वैल्यू चार गुना तैंतीस एक सौ बत्तीस। ठीक है जी, अब अगला प्रश्न क्या है, तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी संख्या की दुगनी है और तीसरी संख्या की आधी है। ठीक है, इसमें क्या लिखा हुआ है, जो पहली संख्या है दूसरी की दुगनी है, ठीक है, और तीसरी संख्या की आधी है। सही है जी। यदि सभी संख्याओं का औसत छप्पन है तो पहली तथा तीसरी संख्याओं का अंतर कितना होगा? ठीक है, इसको ध्यान से देखेंगे। तो मैंने मान लिया तीन संख्या एक, दो और तीन, ठीक है। इसमें बोला क्या गया है कि पहली संख्या दूसरी संख्या की दुगनी है, ठीक है जी। तो दूसरी संख्या मैंने एक माना तो पहली संख्या इसका डबल होना चाहिए, ठीक है। तो एक का डबल कितना होगा? दो। और बोला कि तीसरी संख्या की आधी है, जो पहली संख्या है तीसरी संख्या की आधी है, ठीक है, यानी तीसरा अगर चार होगा तभी तो उसका आधा दो होगा, ठीक है जी। चलिए, तो कुल योग कितना आएगा? कुल योग आएगा तीन गुना छप्पन, क्योंकि औसत छप्पन दे रखा है। मेरे हिसाब से कुल योग कितना है, देखिए तो चार दो छः एक सात, तो सात यूनिट का वैल्यू तीन गुने छप्पन, ठीक है, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना आएगा? चौबीस। आपसे पूछा है कि पहली और तीसरी संख्या का अंतर, तो अंतर दो यूनिट है, ठीक है जी।
तो दो यूनिट का वैल्यू कितना? अड़तालीस, सही है। प्रश्न सात की ओर बढ़ते हैं। तीन संख्याओं का औसत चालीस है, इनमें पहली संख्या दूसरी संख्या की दुगनी है और जो दूसरी संख्या है तीसरी संख्या की तिगुनी है, ठीक है जी। तद अनुसार सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर क्या है? तो आपको देखना है कि जो पहली संख्या, दूसरी संख्या और तीसरी संख्या दे रखी है, ठीक है। तो इसमें बोला जा रहा है कि जो पहली संख्या है तीसरी से डबल है, ठीक है जी। पहली, इनमें से पहली संख्या दूसरी की दुगनी है, ठीक है, और दूसरी संख्या तीसरी संख्या से तिगुनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ध्यान में आना चाहिए कि हमको तीसरी संख्या को लेट करना है, मानना है, ठीक है। तो तीसरी संख्या अगर एक है तो दूसरी संख्या उससे तीन गुनी होनी चाहिए, ठीक है। तो एक गुना तीन यानी तीन गुनी दूसरी संख्या कितनी हो जाएगी? तीन। अब पहली संख्या के बारे में बताया गया कि जो पहली संख्या है दूसरी संख्या की डबल है, तो दूसरी संख्या तीन है तो पहली संख्या कितनी होनी चाहिए? छः, ठीक है जी। और योग कितनी होगी? आपको दे रखा तीन संख्याओं का औसत चालीस है तो तीन संख्याओं का योग कितना होगा? चालीस गुना तीन यानी एक सौ बीस। और मेरे हिसाब से योग कितना है? छः तीन नौ नौ एक दस, दस यूनिट का वैल्यू चालीस गुना तीन, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना आएगा? आपका जवाब होगा बारह, ठीक है जी। पाँच यूनिट का वैल्यू कितना आएगा? बारह पच्चीस साठ, सही है। चलिए अगले प्रश्न की ओर देख पा रहे होंगे आप, ठीक है। ये क्वेश्चन हर एग्जाम में बहुत बार रिपीट हो चुका है, ठीक है, तो इसे आप ध्यान से समझेंगे। तीन संख्याओं का औसत एक सौ चौवन है, तो मैं अगर सबसे पहले आपसे पूछूं तीन संख्याओं का योग कितना होगा, तो आपका जवाब होगा तीन गुना एक सौ चौवन, सही है। पहली संख्या दूसरी से दुगनी है और दूसरी संख्या तीसरी से दुगनी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या कर लिया, तीसरी संख्या को मान लिया एक, ठीक है। तो दूसरी संख्या तीसरी से डबल है, यानी तीसरी संख्या अगर एक है तो दूसरी संख्या उसका डबल होगी, यानी एक है तो ये डब, डबल दो हो जाएगी। और जो पहली संख्या है वो दूसरी संख्या की डबल है, तो दूसरी संख्या दो है तो पहली संख्या उसका डबल कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, सही है। तो मेरे हिसाब से योग कितना है, चार दो छः एक सात यूनिट, और क्वेश्चन के हिसाब से तीन गुना एक सौ चौवन, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना आ गया, छियासठ। आपसे पूछा है कि सबसे बड़ी संख्या यानी पहली संख्या बताएँ, तो चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, छियासठ गुना चार, ठीक है जी। गाइस आप लोग सेशन को लाइक करते चलेंगे, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। तीन संख्याओं में से दूसरी पहली की तीन गुनी है और तीसरी संख्या पहली संख्या की तीन चौथाई है, ठीक है जी, तीन चौथाई है। तो आपको आपने ध्यान क्या रखना है कि तीन चौथाई यानी बटे में आ रहा है, ठीक है। अगर आप एक्स वाई करते हो तो आपको बहुत, ठीक है, दिक्कत होने लगेगी। तो आपने क्या करना है, जो बटे में उसी को मान लेना है, ठीक है, जिससे कंपेरिजन किया गया है। तो बोला गया है क्या कि दूसरी संख्या जो तीन संख्याओं में से दूसरी पहले की तीन गुनी है, ठीक है, जो दूसरी संख्या होगी पहले की तीन गुनी और तीसरी संख्या पहली संख्या की तीन चौथाई, ठीक है जी। तो मान लेते हैं कि पहली संख्या अगर चार है तो चार का आप तीन चौथाई करोगे तो कितना आएगा, तीन। तो पहली और तीन के बीच में रिलेशन आ गया। अब बोला जा रहा है कि दूसरी संख्या जो है पहली की तीन गुनी है, तो दूसरी संख्या जो है पहली की तीन गुनी है, तो पहली कितनी है, चार, तो चार का तीन गुनी बारह, यानी दूसरी संख्या कितनी होगी, बारह, ठीक है जी।
तो तीनों का औसत कितना है? 114। अगर मैं आपसे पूछूँ कि तीनों का योग कितना होगा तो आपका जवाब होगा तीन गुना एक सौ चौदह, ठीक है जी। मेरे हिसाब से योग कितना है? बारह चार सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस यूनिट का वैल्यू एक सौ चौदह गुने तीन, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना आएगा? अट्ठारह। आपसे पूछा जा रहा है कि दूसरी संख्या बताएँ, तो दूसरी संख्या कितनी है? बारह यूनिट, तो बारह यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा? अट्ठारह गुना बारह, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तीन संख्या में से पहली संख्या दूसरी की, तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी की चौगुनी है और तीसरी की तीन गुनी है। बोला क्या जा रहा है कि आपके पास तीन संख्या दे रखी है, ठीक है जी, जिसमें कि पहली जो संख्या है दूसरी से चौगुनी होनी चाहिए, ठीक है, दूसरी से चौगुनी होनी चाहिए और तीसरी की तीन गुनी होनी चाहिए, ठीक है जी, तीसरी की तीन गुनी होनी चाहिए। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले तीसरी संख्या को मान लिया, तीसरी संख्या को मान लिया चार, ठीक है जी। तो चार या आप क्या करो चौगुनी और तीन गुनी, ठीक है। बोला जा रहा कि एक ही संख्या जो है वो चौगुनी भी होनी चाहिए और तीन गुनी भी होना चाहिए, ठीक है जी। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझाता हूँ। कोई एक संख्या आपको ऐसा बताना, ठीक है, कि वो तीन गुनी भी किसी चीज़ का हो तो कोई फ़र्क ना पड़े, ठीक है, यानी बटे में आपके पास आंसर ना आए, और चार गुनी भी हो तो बटे में आंसर ना आए। तो क्या करो आप चार गुनी और तीन गुनी, यानी चार और तीन का एलसीएम कितना होता है? बारह, तो उस संख्या को आप बारह एज्यूम कर लो, ठीक है। तो मैंने क्या किया, पहली संख्या को बारह मान लिया, ठीक है। अब चलिए, तो पहली संख्या तो बारह हो गया, ठीक है। अब बोला जा रहा है तीन संख्याओं में से पहली जो संख्या है दूसरी संख्या की चौगुनी है, यानी दूसरा से चार गुना होना चाहिए पहला, ठीक है। तो दूसरे को आप, आप अगर तीन मानते हो तभी तो उसका चार गुना बारह आएगा, ठीक है जी। और तीसरी की तीन गुनी, तो अगर आप चार मानते हो तभी तो उसकी तीन गुनी बारह आएगी, ठीक है। चलिए, तो मेरे अनुसार ये योग कितना आ गया, बारह तीन पंद्रह चार उन्नीस यूनिट। और प्रश्न के अनुसार कितना हो जाएगा, ठीक है जी, प्रश्न के अनुसार कितना हो जाएगा, यदि कुल औसत कितना है पंचानवे है, ठीक है जी। तो यूनि उन्नीस यूनिट का वैल्यू हो जाएगा तीन गुने पंचानवे, सही है। यहाँ पर थोड़ा सा एरर हो गया, इसको देख लेंगे। उन्नीस यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, तीन गुने पंचानवे, तो एक यूनिट का वैल्यू हो जाएगा पाँच गुना तीन यानी पंद्रह, तो चार यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा, ठीक है, आपका हो जाएगा पाँच या पंद्रह जग साठ, ठीक है। इसको ध्यान से देख लेंगे, थोड़ा सा एरर हो गया यहाँ पर। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, ठीक है। आपके पास अगला प्रश्न है, ए बी और सी का औसत वजन 45 केजी है। यदि ए और बी का औसत वजन 40 केजी है और बी और सी का 43 केजी हो, ठीक है, तो बी का वजन आपसे पूछा गया, यानी ए बी सी का औसत वजन 45 है। तो आपसे अगर मैं पूछूँ कि ए बी सी का योग कितना होगा, तो आपका जवाब होगा 45 गुने तीन, ठीक है। तो मैंने सबसे पहले लिख दिया ए बी ए बी और सी का औसत योग कितना होगा, 45 गुना तीन यानी 135 केजी, ठीक है जी।
यदि ए और बी का औसत चालीस दे रखा है तो ए और बी का योग कितना होगा? आपका जवाब होगा अस्सी, ठीक है जी। बी और सी का योग कितना होगा? तैंतालीस गुना दो छियासी, ठीक है। आपसे पूछा गया है बी का वजन, ठीक है। तो अगर मैं तीनों के वजन में से, अगर मैं तीनों के वजन में से बी और सी को हटा दूं, ठीक है, तो बचेगा क्या? ए। तो वही मैंने किया है, 135 तीनों का वजन है और बी और सी का वजन कितना है? छियासी के जी, तो ए का वजन कितना आ गया? उनचास के जी, ठीक है। तो आपसे पूछा गया है बी का वजन, सही है, तो ए प्लस बी जैसा कि आप जानते हैं अस्सी के जी दे रखा है, ठीक है, यानी आपने निकाला है, और उनचास के जी ए का वजन है, तो बी का वजन कितना होना चाहिए? इकतीस के जी होना चाहिए। आपके लिए अगला प्रश्न होगा, ए और बी की औसत आयु 200 है, सी और डी की औसत आयु 250 है, और ए बी सी डी की औसत आयु आपसे पूछी गई है, ठीक है। तो ए और बी का योग कितना होगा जल्दी से बताएंगे, ठीक है, दो गुना दो सौ चार सौ हो जाएगा। सी और डी का औसत कितना, सॉरी योग कितना हो जाएगा, तो आपका जवाब होगा जी ढाई सौ गुना दो पाँच सौ, ठीक है। अब आपसे औसत पूछा गया तो औसत क्या होता है? सभी संख्याओं का योग बटे कुल संख्या, तो सभी संख्या का योग कितना हो जाएगा? पाँच सौ प्लस चार सौ यानी नौ सौ, और बटे में कुल कितनी संख्या है? ए बी सी और डी, चार संख्या, तो बटे में चार, तो कितना आंसर हो जाएगा? दो सौ पच्चीस, ठीक है जी। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको ध्यान से समझेंगे आप लोग। बोला क्या गया है कि विज्ञान की तीन कक्षा हैं, ठीक है, यानी क्लास ए था, क्लास बी था, क्लास सी था, और जीव विज्ञान की परीक्षाएं देती है। क्लास ए में जितने भी बच्चे हैं उसका औसत अंक तिरासी है, कक्षा बी के औसत छिहत्तर है, यानी कक्षा बी में जितने भी बच्चे हैं वो उनकी औसत आयु क्या है? छिहत्तर है। कक्षा सी में जितने भी बच्चे हैं उनका औसत अंक पचासी है। कक्षा ए और बी को अगर आप मिला देते हो तो सभी का औसत अंक कितना आता है? उन्नासी आता है। कक्षा बी और सी को आप अगर मिला देते हो तो उसे आप, ठीक है, उसका औसत कितना आता है? इक्यासी आता है। तो आपसे पूछा गया है ए बी और सी के औसत अंक कितने, ठीक है जी। बहुत आसान क्वेश्चन है, आप ध्यान से सिर्फ समझेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या किया सॉल्यूशन में, ठीक है, पहले जो जितना डाटा क्वेश्चन में दे रखा है मैंने सबको लिख लिया, ठीक है। ए बी सी, ए बी और बी सी के बारे में दे रखा है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं कि ए की संख्या कितनी, ए में जितने भी विद्यार्थी हैं उसकी संख्या कितनी है, तो आपका जवाब होगा जी संख्या तो मालूम नहीं है, बी में भी सी में भी, यानी किसी की संख्या मालूम नहीं है, ठीक है। तो मैंने माना क्या कि ए में एक्स विद्यार्थी रहे होंगे, बी में वाई विद्यार्थी रहे होंगे, सी में जेड विद्यार्थी रहे होंगे, ठीक है जी। अगर ए और बी को मिलाते हैं, ए क्लास ए क्लास बी को मिला देते हैं, ठीक है, तो विद्यार्थियों की संख्या कितनी होगी, तो आपका जवाब होगा एक्स प्लस वाई। जैसे क्लास ए में बीस विद्यार्थी हैं और क्लास बी में तीस विद्यार्थी हैं, ठीक है, अगर दोनों को मैंने एक साथ बिठा दिया तो कुल विद्यार्थी कितने हो जाएंगे, तो बीस प्लस तीस पचास, ठीक है जी। बी प्लस सी को मिलाते हैं तब कितने विद्यार्थी होंगे, वाई प्लस जेड, यहाँ तक क्लियर है। चलिए, और ए का औसत दे रखा है तिरासी, बी का औसत छिहत्तर, सी का औसत पचासी, ठीक है जी, ये क्वेश्चन में दे रखा है। ए प्लस बी का औसत उनासी, बी प्लस सी का औसत इक्यासी, ये क्वेश्चन में दे रखा है। अब जैसे ही आपको मैंने बताया था कि अगर आपको किसी क्वेश्चन में औसत दे रखा है तो आप क्या करेंगे, आपका पहला काम है योग निकालने का, ठीक है जी। तो क्लास ए का योग कितना आ जाएगा, तो संख्या गुणे औसत, तो तिरासी इंटू एक्स तिरासी एक्स आ गया। बी का योग कितना आ जाएगा, बी का योग आ जाएगा बाई इंटू छिहत्तर, छिहत्तर बाई, सी का योग पचासी जेड। उसी तरह ए प्लस बी का योग कितना आ जाएगा, उनासी इंटू एक्स प्लस बाई, और बी प्लस सी का योग कितना आ जाएगा, इक्यासी इंटू बाई प्लस जेड, ठीक है जी। अब ध्यान से सुनिए, अगर आप ए और बी, ठीक है, तिरासी एक्स और छिहत्तर बाई, ये ए और बी है, ठीक है, और इधर भी ए और बी है, उनासी इंटू एक्स प्लस वाई, दोनों क्या होना चाहिए, आपस में बराबर होना चाहिए, ठीक है जी। बी और सी अलग अलग दे रखे हैं, छिहत्तर बाई और पचासी जेड, और इधर मेरे दाएँ और बी प्लस सी इकट्ठे दे रखे हैं, इक्यासी इंटू बाई प्लस जेड, ये दोनों भी क्या होने चाहिए, बराबर होने चाहिए, ठीक है, इसलिए मैंने आगे इसको बराबर किया है, ठीक है। तो मैंने लिखा क्या है कि ए प्लस बी का योग, ठीक है, ए प्लस बी के योग के बराबर होगा, तो इधर ए तिरासी एक्स है, बी छिहत्तर बाई है, और दोनों को मिलाकर उनासी इंटू एक्स प्लस बाई है, ठीक है। तो इसको सोल्व करके आपका एक्स से बाई का अनुपात कितना आ गया, तीन अनुपात चार, ठीक है जी। फिर क्या करना आपको, बाई बी प्लस सी का योग और बी प्लस सी का योग बराबर करना है। तो बी का योग कितना था, छिहत्तर बाई, सी का योग कितना था, पचासी जेड, और बी प्लस सी को मिलाकर कितना था, इक्यासी इंटू बाई प्लस जेड, ठीक है। इसको आप सोल्व करोगे तो जेड बटे बाई, यानी जेड से बाई का रेशियो आ गया पाँच रेशियो चार, ठीक है। और दोनों रेशियो को आप मर्ज करोगे तो एक्स अनुपात बाई अनुपात जेड, यानी जो भी अनुपात ये आया है एक्स अनुपात बाई अनुपात जेड, ये संख्याओं का अनुपात आया, ठीक है जी। अब आपको औसत निकालने में आसानी होगी। औसत क्या जानते हैं कि संख्याओं का कुल योग बटे संख्याओं की कुल संख्या, ठीक है जी। तो तिरासी औसत था और आपके पास तीन संख्या थी, ठीक है, तो तिरासी गुना तीन दो सौ उनचास, ठीक है, छिहत्तर गुना चार तीन सौ चार, पचासी गुना पाँच चार सौ पच्चीस, ठीक है, और टोटल संख्या कितने हैं, पाँच चार नौ तीन बारह, तो बटे में बारह, तो आपका आंसर आ गया इक्यासी पॉइंट पाँच, ठीक है। इस प्रश्न को हम दूसरी तरह से एलिगेशन से भी कर सकते हैं, ठीक है, मेथड टू एलिगेशन भी लगा सकते हैं, ठीक है। बोला क्या गया है, एलिगेशन तब लगता है जब आप किसी दो चीज़ को मिला रहे हो, ठीक है जी, किसी दो चीज़ को मिला रहे हो, ठीक है। चलिए, तो आप ए कक्षा ए और कक्षा बी, क्लास ए और क्लास बी को आपस में मिला रहे हो, ठीक है, तो क्लास ए प्लस बी बनेगा। क्लास बी और क्लास सी को आपस में मिला रहे हो तो क्लास बी प्लस सी बनेगा, ठीक है दोस्तों। तो ए का औसत तिरासी है, बी का औसत छिहत्तर है, और दोनों को अगर मिला देते हैं तो औसत कितना आता है, उनासी, ठीक है जी। एलिगेशन में क्या करना है आपको, बड़ी वाली संख्या से क्रॉस करके सामने वाली संख्या को हटाना, ठीक है। तो तिरासी में से आप उन्नासी को घटाते हो तो कितना आता है, चार। आप उनासी में से छिहत्तर को घटाते हो, माइनस करते हो, ठीक है दोस्तों, तो उनासी में से छिहत्तर घटाते हो तो कितना आता है, तीन। जो नीचे आता हुआ आता है संख्याओं का रेशियो, ठीक है जी, संख्याओं का रेशियो, सही है। अगर किसी भाई को एलिगेशन में दिक्कत होती हो, ठीक है, तो वो कमेंट सेक्शन में टाइप करेंगे, मैं उन लोगों के लिए स्पेशल एलिगेशन का वीडियो बना दूंगा, ठीक है जी, सारे कॉन्सेप्ट होंगे उसमें। तो जो नीचे आता है घटकर, ठीक है, वो आता है संख्या का रेशियो, ठीक है जी। बी का औसत, बी क्लास बी का औसत छिहत्तर था, क्लास सी का औसत पचासी था, और दोनों को जब हमने मिलाया था तो औसत कितना आ गया था, इक्यासी आ गया था, ठीक है। तो पचासी में से इक्यासी गया चार और इक्यासी में से छिहत्तर गया पाँच, ठीक है, नहीं बड़ा में से आपको बस छोटा घटाना, ठीक है।
तो जो चार अनुपात पाँच है क्या आ गया है, रेशियो आ गया, ठीक है। यानी क्लास ए में जो स्टूडेंट है वो तीन है तो क्लास बी में चार है, क्लास बी में चार है तो क्लास सी में पाँच है। तो एक्स बाई जेड का रेशियो तीन रेशियो चार रेशियो पाँच, ये डायरेक्ट आ गया, ठीक है, आपको उतना करना ना पड़ा। तो औसत क्या हो जाएगा, तिरासी एक्स प्लस छिहत्तर बाई प्लस पचासी जेड, ठीक है दोस्तों। और नीचे में x plus y plus z, तो x plus y plus z का वैल्यू रखेंगे तो इक्यासी पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ आपको इतना समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, ठीक है दोस्तों। अगर आपको हमारा ये सेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।